Hello friends, I am Geeta and welcome to Gita tech secret. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी Aadhar card में address kaise change करते हैं। फ्रेंड्स, आप Aadhar card में address change करने के लिए कहीं Aadhar सेंटर पर जाने का ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से ही आप Aadhar card में address change कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले फ्रेंड्स क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और यहाँ पर U I D A I dot gov dot in यानी कि Aadhar card का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आप डेस्कटॉप साइट पर कर लीजिएगा अगर आप मोबाइल पर करते हैं तो। तो बाद में फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे का ऑप्शन आपको दिखाई देगा update Aadhar का ऑप्शन है। तो इसके नीचे बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको अपडेट करने के लिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन है update demographic data and check status का ऑप्शन है। इसका ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं येस ओके कर देंगे फ्रेंड्स। इसको ओके करने के बाद अभी आपका पास आपका Aadhar card और आपका Aadhar card पर लिंक हुआ मोबाइल नंबर आपका पास होना चाहिए, तभी जाके यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हो और आपका मोबाइल पर ओटीपी भी आता है। इसके लिए आप लॉगिन ऑप्शन के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपको क्या करना होगा फ्रेंड्स, आप देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको सबसे पहले लॉगिन करना है। Welcome to my Aadhaar site में आप लॉगिन करते हैं, एंटर Aadhar नंबर है और एंटर कैप्चा है। यहाँ पर आपका जो Aadhar card है उस पर जो नंबर है उस नंबर को आपको एंटर कर दीजिएगा और यहाँ पर दिखाया गया जो कैप्चा है आप इसको एंटर कर सकते हो। अगर कैप्चा समझ में नहीं आए तो आप इसको Next करके दूसरा जो भी कैप्चा आते हैं आप इसको एंटर कर दीजिएगा। करने के बाद फ्रेंड्स सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं, आपका मोबाइल पर एक ओटीपी आती है, उसे ओटीपी को यहाँ पर एंटर करते हैं आप इसको लॉगिन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप जिस मोबाइल नंबर से आपका Aadhar पर लिंक है उस मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए और Aadhar card भी होना चाहिए। तो एंटर ओटीपी हम कर देंगे। अभी हमारे मोबाइल पर ओटीपी आ चुकी है तो इसको एंटर ओटीपी करते ही हमारे ये Aadhar card का जो वेबसाइट है, हमारा खुद का जो पर्सनल Aadhar प्रोफाइल है ओपन हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स फिलहाल ये ओटीपी एंटर करने के बाद ये ओपन हो चुकी है। तो हम इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन है update Aadhar online. तो अभी हमारा Aadhar card में address change करना है तो update Aadhar पर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, आपको कुछ इस तरह का दिखाई देती है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ पर क्या क्या चेंज कर सकते हो सब कुछ दिखाई दे रहा है। तो ऊपर देखिए प्रोफाइल का पिक्चर है, इसका ऊपर क्लिक करते हैं आपका Aadhar card फ्रंट इसे तरह का दिखाई देगा। तो नीचे फ्लिप Aadhar card करते हैं इसका बैक साइड भी दिखाई देगा। तो देखिए आपका Aadhar card कुछ फ्रंट एंड बैक इस तरह का यहाँ पर जो भी डिटेल्स है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो आपको चेंज करने के लिए प्रोसीड टू Aadhar का ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको क्या चेंज करना है वो दिखाई दे रहा है। आपको address change करना या gender, date of birth, mobile number क्या चेंज करना है आप इसको सिलेक्ट कर दीजिएगा। फिलहाल हम Aadhar address change करने के लिए इसका ऊपर क्लिक करते हैं। आप देखिए करेंट डिटेल्स करेंट address जो भी है यहाँ पर दिखाई देगा और नीचे देखिए डिटेल्स टू बी अपडेटेड वो भी दिखाई दे रहा है। सेम आप आपका जो सेम था आप फादर नेम या अगर आप लेडीज़ हो तो आपका हस्बैंड का नाम टाइप कर दीजिएगा, हाउस नंबर, आपका colony name, street, district, pin code, mobile number सब कुछ आप यहाँ पर डिटेल्स लैंडमार्क के साथ एरिया, लोकेशन सब कुछ यहाँ पर address जो भी है डालने के बाद आपको address प्रूफ यहाँ पर पूछ रहा है, तो आप मैनुअल अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पर select valid supporting document type है, इसका ऊपर क्लिक करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट पूछेगा, आप जो भी आपका पास है आप इसको अपलोड कर सकते हो। आप driving licence, electric bill, ration card, PAN card, gas connection card, सब कुछ यहाँ पर अगर आपके पास है तो भी डाल सकते हो। फिलहाल मैंने इलेक्ट्रिसिटी बिल का ऊपर क्लिक करती हूँ और मेरे फ़ोन के गैलरी से मैंने पहले से जो इमेज है मेरे पास आधार जो इलेक्ट्रिक बिल का जो है फ़ोटो है इसको अपलोड कर देती हूँ यहाँ पर। अगर आपके पास पैन कार्ड पर आपका address है या राशन कार्ड या हाउस टैक्स, वाटर टैक्स जो भी है आप इसको डाल के Next कर दीजिएगा। अब इसको डाल के जैसे ही Next करेंगे फ्रेंड्स, तो अभी आपको यहाँ पर पेमेंट करने के लिए पूछेगा, तो आपको यहाँ से फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना पड़ता है address चेंज के लिए। तो यहाँ पर आप जैसे ही पेमेंट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा। आप एटीएम कार्ड से जैसे कि ऑनलाइन आप पेमेंट कर सकते हो। फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट होने के बाद फ्रेंड्स आपको स्लिप भी आ जाएगी, अपना जो पेमेंट स्लिप है। बाद में आप उस पेमेंट स्लिप से भी आप फर्दर आप इंक्वायरी कर सकते हो कि आप Aadhar card का स्टेटस चेक हुआ नहीं हुआ, जो भी आप चेकआउट भी कर सकते हो। तो पेमेंट होने के बाद फ्रेंड्स दो तीन दिन टाइम लगती है इसको address update होने के लिए। तो बाद में आपका address जो address पर Aadhar card आपका पीवीसी Aadhar card मंगा सकते हो। सो फ्रेंड्स ये था इसका वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर शेयर करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.